नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है एक और नई वीडियो में, जो कि आप सभी के चैनल एक ही लक्ष्य पर मैं लेकर आया हूं। दोस्तों ये वीडियो में बहुत ही ज़रूरी बात होने वाली है आपके लिए। जो जैसा कि मैंने आपको बताया था कि 3500 पोस्ट पर वैकेंसी निकली है आपके इंडियन air force के अंदर। जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, मैंने Official Website जो है इंडियन air force की खोली हुई है। जैसा कि आप ये देख रहे हैं पूरा नाम इंडियन air force, इसकी मैंने Official Website अभी आपके सामने खोली हुई है। इस वेबसाइट पर मैं जो है आपको अब फॉर्म फिल करके दिखाने वाला हूं आपके। जैसा कि मैंने आपको बताया था इंडियन air force के अंदर 3500 पोस्ट पर अलग-अलग डिपार्टमेंट के अंदर जो है वैकेंसी निकली है। इसके लिए आप फॉर्म कैसे भरेंगे, रजिस्ट्रेशन कैसे करना है आपको, कैसे आपको एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना है, उसके बाद फाइनली आपको प्रिंट आउट एंड में लेकर अपने डिवाइस में सेव करना होगा, जिससे कि वो आपसे बाद में मांगा जाएगा जब एग्जाम के टाइम पे, जब आपका एग्जाम हो जाएगा, सिलेक्शन के टाइम पे जब आपकी रिक्रूटमेंट हो रही होगी, इसके लिए जब आपकी भर्ती हो रही होगी यानी जॉब आपको मिल रही होगी, जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है तब आपसे एप्लीकेशन फॉर्म का प्रिंट आउट भी मांगा जाता है, तो आपको एंड में उस चीज़ को सेव करना है। जैसे कि मैं आपको बता दूं, दो, दो सौ पचास रुपये यानी टू हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ आपको इसकी एप्लीकेशन फॉर्म फीस करनी है। मैंने आपको ये भी बता दिया था कि एलिजिबिलिटी इसकी यानी कि कौन-कौन इंडियन air force के अंदर तीन सौ, तीन हज़ार पाँच सौ पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकता है। इसमें इतनी सारी पोस्टें हैं अलग-अलग डिपार्टमेंट में, आपको सिर्फ एक बार एक फॉर्म भर देना है जो कि आपका दो सौ पचास रुपये का होने वाला है। फॉर्म का जो फीस है हर ये हर कैटेगरी के लिए, आप अगर एस सी हैं, एस टी हैं, पी डब्ल्यू डी हैं, ओ बी सी हैं, जनरल हैं, ई जनरल ई डब्ल्यू एस है, P W D, P W B D, मतलब कि आप जो भी मतलब इस कैटेगरी जिस भी कैटेगरी के candidates हैं, यानी कि आपके नॉर्मल यहाँ पे कोई कैटेगरी के हिसाब से फीस नहीं है, यहाँ पे सबके लिए two hundred fifty rupees fees आपको पे करनी है इंडियन air force में एप्लीकेशन फॉर्म फीस भरने के लिए। मैंने आपको पहले ही बताया था इसमें आपकी जो आपका फ्लाइंग, फ्लाइंग पोस्ट होती है, यानी कि आपको उड़ाने, जो आप उड़ाते हैं इस चीज़ को, जो आपका प्लेन होता है, जेट होता है air force का, विमान जो होता है जिसको आप उड़ाते हैं, वो वाली पोस्ट नहीं है। मैंने आपको ये भी बताया था नोटिफिकेशन में किस पोस्ट पे अप्लाई कर सकते हैं, किस पे नहीं कर सकते। तो पहले आप जरूर देख लेना, कहीं आप ये सोच के अप्लाई कर दें कि मैं इसमें फॉर्म के लिए फिल करते रहा, एग्जाम दे दूंगा, मेरा जो पी एस टी जो आपका होता है पर्सनली वो फिजिकल, फिजिकली जो टेस्ट होता है, फिजिकल जैसे कि आपका हाइट का और आपका जो रनिंग और ये सारा कुछ जो होता है, आप सोचें ये सब क्वालिफाई करके आपको जो है फाइनली यहाँ से आपको ये पोस्ट मिल जाएगी फ्लाइंग, फ्लाई करने की, यानी कि आपका जो विमान है उसे चलाने की। तो मैंने आपको ये भी बताया था नोटिफिकेशन के अंदर साफ लिखा हुआ है किस पोस्ट को छोड़कर किन किन पोस्ट के लिए है, आप ये देख लेना। उसमें दो चार पोस्ट छोड़ी हुई हैं, उसके अलावा बाकी सारी पोस्ट जो भी आती है इंडियन air force में उसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। सारा कुछ नोटिफिकेशन में डिटेल में बताया हुआ है, मैंने सारा कुछ बताया, पे स्केल से लेकर सब कुछ। मेन यहाँ पर बता दूँ, एज अगर आपकी अठारह से इक्कीस के बीच में तो आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। मैं ये सब चीज़ें इसलिए डिस्कस कर रहा हूँ जिससे कि आप फॉर्म फिल करने से पहले ये बात अपने दिमाग में अच्छे से याद रखें। और साथ में आपका अनमेरिड होना जरूरी है। अगर आप मैरिड हैं, भले आप अठारह से इक्कीस के बीच में एज में आ रहे हो, लेकिन आप मैरिड हैं तो आप इस फॉर्म को नहीं भर सकते। चलिए हम धीरे धीरे वन बाय वन इस फॉर्म को फिल करना चालू करते हैं। जैसे आप नीचे दिख रहे हैं, देख रहे हैं नीचे जो है इसी वेबसाइट की स्क्रीन पर स्क्रॉल हो रहा है एडवर्टाइजमेंट फॉर agniveer vayu. इसके लिए जैसे कि आपको पता है चार साल के लिए आपका ये काम होगा, जॉब होगा यहाँ पे इस डिपार्टमेंट के अंदर।
इस जो आपकी ऑर्गेनाइजेशन है इसके अंदर आप जो है काम करने वाले हैं, जो आपका चार साल के लिए रहेगा। आ, वो मैंने आपको सारा कुछ बता दिया था कैसे कैसे आपको जो है इसमें एग्ज़ाम क्या होगा, सिलेबस सारा कुछ आप जो है नोटिफिकेशन वाली वीडियो में देख लेना। हम बेसिकली इस वीडियो में जो है फॉर्म फिल करने वाले हैं, तो हम one by one form fill कर लेते हैं। देखिए आप जैसे इस पर क्लिक करेंगे, इस पर क्लिक करने के बाद आपके सामने नई स्क्रीन आएगी। इसके अंदर आप अगर रजिस्टर्ड है पहले से, आपको ईमेल आईडी डालनी है, अपनी पासवर्ड डालनी है और नीचे एक कैप्चा आ रहा होता है, ये आपको सेम एज इट इज़ डालना होता है। जैसे यहाँ पे लिखा है साइड में six small G two four eight, ये डाल के आप लॉगिन कर लेंगे। अगर आपका पहले से आईडी और यहाँ पे पासवर्ड मतलब आपका रजिस्ट्रेशन हो रखा है तो हालांकि आपको रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। क्लिक here to register पर क्लिक करेंगे आप, जैसे कि मैं दिखा दूँ, क्लिक here to register, यानी कि मैं अब रजिस्ट्रेशन करूँगा पहले वेबसाइट पर, उसके बाद जाकर मैं जो है यहाँ पे अप्लाई करने वाला हूँ इस फॉर्म में। देखिए आपसे बोला जाता है कि देखिए हम रजिस्ट्रेशन करेंगे सबसे पहले, उसके बाद हम वन बाय वन चीज़ करने वाले हैं। The selection test for Agniveer is only for unmarried, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था, और इंडियन होना आपका ज़रूरी है। अब देखिए अब यहाँ पे आपको डाल देना अपना नाम। देखिए आपको अपना नाम जो यहाँ पे डालना होगा वो आपके क्लास 10th के रिपोर्ट कार्ड पे जो रिजल्ट पे होगा वो आपको डालना है। सेम इसी तरीके से अपना अपना आपको कोई एक वैलिड ईमेल आईडी यहाँ पे देना पड़ेगा। आपका ईमेल आईडी वैलिड होना चाहिए, जिससे कि बाद में चेक किया जाए आपका, आपको नोटिफिकेशन भेजा भेजा जाए कोई भी एग्जाम से रिलेटेड, आपके एडमिट कार्ड आने का या फिर रिजल्ट आने का या फिर आपके आंसर की जब आते हैं बाद में एग्ज़ाम के बाद, इन सबसे रिलेटेड कोई भी डिटेल होगी तो आपको इसी ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर पर जो है भेजा जाएगा। तो इस तरीके से आप जनरेट ओटीपी करेंगे, आपको एक ओटीपी देखिए यहाँ पे बोला क्या जा रहा है, विल बी सेंड, आपको सेंड कर दिया गया है, विल आपको इसको कंफर्म करना है और चाहे तो आप चेंज भी कर सकते हैं, कैंसिल करके अभी आप चाहें तो नंबर ईमेल आईडी चेंज कर सकते हैं, अदरवाइज आप ओके करके अब यहाँ पे आपको ओटीपी डालना है। यहाँ पे लिखा है कि आपको ईमेल आईडी और फ़ोन नंबर दोनों पर जो है ईमेल आईडी सक्सेसफुली भेजा गया है। अब आपको उसको चेक करना है और यहाँ पे आपका ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर पर जो भी ओटीपी आया होगा वो आपको यहाँ पे डालना है। देखिए जैसे देखिए मेरे पास ओटीपी आ चुका है, मैं दोनों ओटीपी ज़रा यहाँ पे डाल देता हूँ एक बार। देखिए ये मैं डाल देता हूँ मोबाइल नंबर वाला ओटीपी और सेम इसी तरीके से मैंने यहाँ पे ईमेल आईडी वाला ओटीपी भी डाल दिया। ओटीपी होता है आपका वन टाइम पासवर्ड, आपके डाले हुए मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी पर वो आएगा, आपको उसे देखकर सिंपल उसको डाल देना है और आगे रजिस्टर क्लिक कर देना है। फाइनली आपका रजिस्ट्रेशन यहाँ से आपसे क्या बोला जा रहा है, एंटर करेक्ट ओटीपी। यहाँ पे शायद हमने गलत ओटीपी डाल दिया है, तो हमसे बोला जा रहा है कि आप करेक्ट ओटीपी जो है वो यहाँ पे डालिए।
ये फिर से यही बोल रहा है यार, एक मिनट देखिए, मैंने यहाँ पे कुछ तो यहाँ पे गड़बड़ हुई है, इसका मतलब। अब देखिए मैं यहाँ से क्या कर रहा हूँ, जनरेट ओटीपी दोबारा कर लेता हूँ, क्योंकि यहाँ पे ओटीपी में कुछ यहाँ पे थोड़े प्लीज़ वेट। अब देखिए थोड़ी देर में आपके पास ओटीपी आ जाएगा, आपको उस ओटीपी को दोबारा यहाँ पे डालना है। जो भी अब नया ओटीपी आएगा आपको उसको यहाँ पे डालना है। देखिए जैसे ही आप डाल देंगे यहाँ पे लिखा आ जाएगा कि आपने सक्सेसफुली रजिस्टर्ड कर दिया है अपने ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर से। जैसे ही आप रजिस्ट्रेशन कर लेंगे उसके बाद आपको जो है ये सेम कैप्चा जो है दोबारा यहाँ पे डालना है। यहाँ पे एक पासवर्ड जो है आपको मिला है, आप उस पासवर्ड को चाहें तो ऐसे देख सकते हैं, जो भी आपका पासवर्ड है इस तरीके से आप देख लेंगे, ये आपको पासवर्ड मिला है। नहीं तो आप चाहें तो यहाँ से आप पासवर्ड भी चेंज कर सकते हैं। देखिए ये पासवर्ड आपको जो मिला है ये सॉरी चेंज नहीं होगा, ये पासवर्ड आपको मिल गया है, ये आपका पासवर्ड रहेगा, लॉगिन पासवर्ड आपका ये रहेगा। इसी से आप अपना बाद में वो जो आपका आंसर की रिजल्ट जो भी कुछ है आप देख पाएंगे। तो इस तरीके से हम आप इस पासवर्ड को जो भी आपको मिलेगा उसको आप एक बार कहीं नोट डाउन कर लेना, जिससे कि वो आप भूल ना जाएं कभी। उसके बाद आपको जो है एंटर कैप्चा में कैप्चा फिल करना है, जो भी आपसे मांगा जाएगा। देखिए इससे आप जो है लॉगिन हो जाएंगे। आप फाइनली यहाँ पे क्या बोला जा रहा है, इनवें-, इन, इनवैलिड क्रेडेंशियल यहाँ पे मेरे से बोला जा रहा है। आप पता नहीं यहाँ पे कोई यहाँ पे एक प्रॉब्लम है। देखिए यहाँ से आप पासवर्ड जो है क्रिएट कर सकते हैं, आप चाहें तो यहाँ से अपना पासवर्ड जो है वो चेंज कर सकते हैं, अपने हिसाब से आप पासवर्ड सेट कर सकते हैं जो भी आपको करना हो। उसके बाद आपको लॉगिन करना होगा, ये जो नीचे कैप्चा आता है इसको डालकर। बोला जा रहा है आपसे कि आपका ईमेल आईडी और पासवर्ड जो है वो मैच नहीं हो रहा है, ऐसा आपसे बोला जा रहा है।
देखिए जैसे ही आप जो है अपना ओटीपी के बाद जब वेरीफाई करा लेते हैं, उसके बाद जो है आपको जो पासवर्ड है वो आपके ईमेल आईडी पर, जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है ईमेल आईडी जो यहाँ पे लिखा आ रहा है स्क्रीन पर, ऐसा ईमेल आईडी जो आपने डाला होगा वो यहाँ लिखा आएगा। उसके ऊपर आपको एक पासवर्ड जो है भेजा गया है, वो पासवर्ड जो है आपको अपने ईमेल आईडी पर चेक करके उसको जो है यहाँ पे आपको फिल करना है। फिर उसके बाद आपको जो है कैप्चा फिल करना होगा, जैसा कि भी नीचे से भी नीचे लिखा आता है वो सारा कुछ आपको ऐसे के ऐसे ही डालना है। उसके बाद आपको लॉगिन करना है। अब देखिए यहाँ पे इनवैलिड बोला जा रहा है, क्यों बोला जा रहा है? क्योंकि यहाँ पे जो है पासवर्ड वही डालना है आपको। यहाँ पे थोड़ा सा गलती हो रही है पासवर्ड के अंदर, उसको हम ज़रा थोड़ा सही कर लेते हैं। देखिए पासवर्ड आपका जो है, अब देखिए अब आपको जो पासवर्ड मिला था उसके बाद अब आपको कोई चाहे तो आप वही पासवर्ड भी रख सकते हैं, नहीं तो यहाँ पे आप एक नया पासवर्ड सेट कर सकते हैं। जैसे कि आपको बोला जा रहा है यहाँ से आप जो है एक नया पासवर्ड जो है वो सेट कर लेंगे। ये देखिए आप भी इस तरीके से रजिस्ट्रेशन करते समय अपना एक पासवर्ड खुद का क्रिएट कर लेंगे, लेकिन पहले आपको वो पासवर्ड डालना पड़ेगा जो आपके ईमेल आईडी पर आएगा, उससे आपका ईमेल आईडी वेरीफाई होगा। इस तरीके से आप अपना एक नया जो वो है पासवर्ड वो आपका जो है यहाँ पे सेट हो जाएगा। आपसे बोला जा रहा है कम से कम आठ जो है वो करेक्टर होने चाहिए पासवर्ड में, जैसा आपको दिख रहा है। इस तरीके से देखिए पासवर्ड रीसेट सक्सेसफुली, अब आपका पासवर्ड नया सेट हो चुका है जो आपके हिसाब से हुआ है सेट। इस तरीके से आप अपने हिसाब से पासवर्ड जो है नया सेट कर लेंगे। अब देखिए अब मैं आपको बताता हूँ instructions for online application filling. अब देखिए आपको कैसे फिल करना होगा। पहले आपको बता दूँ कैंडिडेट को अपना ईमेल आईडी मोबाइल नंबर से रजिस्ट्रेशन करना है। उसके बाद आपको जो है candidate should mandatorily have Aadhaar card number optional for candidate belonging to Assam.
आपसे बोला जा रहा है कि आपको आधार नंबर देना जरूरी है अगर आप असम, मेघालय, जम्मू कश्मीर जैसे स्टेट से आते हैं तो। कैंडिडेट को ज़रूरत होगी कि वो अपना आधार card they when called for examination. Candidate from, अगर वो इन इन जगहों से है तो उसको अपना जो है valid photo photo identity proof देना पड़ेगा if not having Aadhaar card. अगर उसके बाद आधार कार्ड नहीं है तो उसको कोई वैलिड Id Proof का कोई फोटो, Id Proof जिसमें उसके उसकी फ़ोटो होगी, ऐसा कोई डॉक्यूमेंट देना पड़ेगा अगर उसके पास आधार कार्ड नहीं है तो। आपसे ये भी बोला जा रहा है टू फिफ्टी रुपीज़ पे करने हैं हर एक स्टूडेंट को, और आप ऑनलाइन ही पे करेंगे इसको। Debit card, credit card, net banking ऐसे ऑप्शन में से किसी से भी आप पेमेंट कर सकेंगे। Refund of multiple payment, if multiple payment are received from a candidate against single application then that will be refunded back to the originating account after closing of registration and reconciliation of all payment record. ठीक है, आपसे बोला जा रहा है कि आपको जो है बाद में जब रजिस्ट्रेशन की डेट यानी कि आपका ट्वेंटी फिफ्थ जो आपको मैंने इसकी डेट बताई है, इसकी फॉर्म फिलिंग की लास्ट डेट जो है fifth thirty first of March है, तब तक आप फॉर्म इसको भर लेंगे। अगर आपसे एक, एक से ज़्यादा बार पेमेंट हो गई है सेम एप्लीकेशन के लिए तो आपको पेमेंट जो है वापस मिल जाएगी। आप घबराएंगे बिल्कुल मत घबराना, ये आपकी पेमेंट जो है फाइनली जब डेट क्लोज होगी उसके बाद आपको पेमेंट जो है आ जाएगी। जो आपकी एक्स्ट्रा पेमेंट हो गई है अगर तो वो आ जाएगी। इस तरीके से आपको करना है। डॉक्यूमेंट में मैंने आपको बताया था कि जैसे कि अगर आप if applying for science subject और science subjects and other science subjects, आपको जो है अपना प्लस टू का marksheet यहाँ पे अपलोड करना पड़ेगा। सारा कुछ जो है हमने इस कुछ डिस्कस कर लिया था, तो इसमें कुछ मेन है नहीं। मेन आपको डॉक्यूमेंट सारे तैयार रखने हैं जैसा कि मैंने आपको नोटिफिकेशन में बताया था। तो हम जल्दी जल्दी हम रजिस्ट्रेशन आगे बढ़ते हैं, धीरे धीरे हम सारा रजिस्ट्रेशन जो है कर लेते हैं। रजिस्ट्रेशन हमारा हो चुका है, अब हम जो है फॉर्म फिल कर रहे हैं, तो उसके लिए हम जल्दी जल्दी जो भी हमारा प्रोसेस है वो हम इसमें आप कवर करेंगे। अब देखिए यहाँ पे आपको Personel detail डालनी है। मैं आपको दिखा दूँ इंस्ट्रक्शन, Personel details, फिर आप डालेंगे qualification detail, कम्युनिकेशन डिटेल्स, फिर additional details, photo and signature, city selection जहाँ पे आपको एग्जाम देना है, फिर ए एस सी सिलेक्शन करना है आपको, फिर उसके बाद फॉर्म का प्रीव्यू देखना है, सारा कुछ जो भी आपने भरा है फिल करा है। उसके बाद आपको एप्लीकेशन स्टेटस देख सकते हैं आप, आपने जो भी फिल करा है उसको चेक करके आप जो है फाइनली सबमिट कर देंगे। सबमिट करने के बाद एप्लीकेशन स्टेटस में आपका स्टेटस में आपका सबमिटेड लिखा आने लगेगा। तो इस तरीके से आपको जो है वन बाय वन करना है। सबसे पहले हम Personel detail डाल देते हैं, जैसे आपको अपना नाम डाल देना है यहाँ पे। यहाँ पे आप अपने मदर फादर का नाम डाल देंगे। यहाँ पे आपको अपना जेंडर डाल देना है, मेल है फीमेल है, जो भी मैंने आपको बताया था। You have selected gender as male, जैसे मैंने मेल सिलेक्ट किया है बता दिया मेरे को, मेल। ये पता है क्यों आपको अलग से नोटिफिकेशन दिया जाता है कि आपने मेल सिलेक्ट किया फीमेल। गलती से कोई कैंडिडेट अगर फीमेल सिलेक्ट कर दे और कोई लड़का हो और कोई लड़की अगर वो मेल सिलेक्ट कर दे तो फिर उसके बाद में जाके पता लग रहा है उसको फॉर्म फिल करने के बाद उसने ये गलती से फिल कर दिया है। तो इसमें जो है आपसे कोई गलती ना हो इसलिए आपको ये चीज़ बताई जाती है। सेम इसी तरीके से नेशनैलिटी में इंडियन ही ऑप्शन आएगा, कोई दूसरा कंट्री का स्टूडेंट अप्लाई नहीं कर सकता है, सिर्फ इंडियन के लिए है। इंडियन एयरफोर्स जैसे नाम से भी आपको पता लग सकता है आसानी से। अब देखिए select your date of birth, यहाँ पे आपको अपना डेट ऑफ बर्थ डालना है। डेट ऑफ बर्थ जैसा मैंने आपको बताया था 2002 में, 2002 का ही होना चाहिए, उसके बाद का होना चाहिए, जैसा कि आपको बताया गया था। देखिए यहाँ पे मैं ईयर में 2003 में अक्टूबर के अंदर 28 अक्टूबर 2003, और ये मेरा अनमैरिड ही रहेगा। इसको मैं अगर, अगर मैं मैरिड, अगर यहाँ पे मैरिड हुआ है, अगर, अगर कोई स्टूडेंट मैरिड है तो उसके लिए एप्लीकेशन नहीं है। Are you serving N E और I A F select an applicable. आपसे पूछा जा रहा है कि क्या जो आप हैं वो आई ए एफ के अंदर किसी ना किसी उसमें अंदर काम करते हैं नहीं। अगर आप येस करेंगे वो बता देना, नहीं तो आप नो कर देंगे। सिंपल यहाँ पे इतना करना है। अपलोड 10th marksheet, आप देखिए यहाँ से आपको अपनी मार्कशीट जो है वो अपलोड करनी पड़ेगी जो आपके क्लास 10th की होगी। इस तरीके से आपको ओपन करना है। अब देखिए आपसे क्या बोला जा रहा है, जेपीजी फॉर्मेट में अलाउड होगा, ठीक है। तो हम जेपीजी फॉर्मेट में जो है अलाउड है, तो हम यहाँ से जेपीजी फॉर्मेट की जो है वो हम अपलोड कर देते हैं। देखिए ये मैंने अपनी 10th की मार्कशीट सिलेक्ट कर ली और इस तरीके से बोला जा रहा है कि ये साइज़ होना चाहिए, ठीक है। अब साइज़ के अंदर भी यहाँ पे जो है थोड़ा दिक्कत हो रही है, तो साइज़ में भी हम देख लेते हैं। देखिए इस तरीके से हमने साइज़ भी सेट कर लिया है। फाइल सिलेक्टेड, अब देखिए अब यहाँ से फाइल डल चुकी है। ये मैंने अपना डाल दिया 10th का मार्कशीट। हालांकि आपको फ़ोटो दिख रहा होगा, इस तरीके से आपको अपना मार्कशीट डालना है। मैंने आपको तरीका बताया है, इस तरीके से आपको डालना है सारा कुछ, ये आपकी Personel details हो जाएगी। सेव एंड कंटिन्यू पे आप क्लिक करेंगे, आप सारी डिटेल एक बार चेक कर लेंगे। यहाँ से कुछ भी यहाँ पे आपको करेक्शन करना हो आप कर सकते हैं। अब देखिए Personel detail सेव हो चुकी है हमारी। अब हमें क्या करना है, अब हमें आगे बढ़ना है qualification detail में। आपसे पूछा जा रहा है qualification detail में कि आप जो है टेंथ 12th पास हैं विद इंग्लिश एंड विद और विदाउट। आप देखिए इंग्लिश में आपका पास होना ज़रूरी है 12th क्लास में, और आपका या तो फिजिक्स मैथमेटिक्स में हो या ना हो आपके पास वो मैटर नहीं है। मतलब जैसे मान लीजिए इंग्लिश तो आपके पास आर्ट्स कॉमर्स साइंस सब हर स्ट्रीम में होता ही है, तो इसीलिए इंग्लिश सब्जेक्ट को यहाँ पे बोला गया है वो होना ही चाहिए आपके 12th में। बाकी फिजिक्स और मैथ हो ना हो वो आपकी मर्जी है। सेम इसी तरीके से अगर आप 12th के बाद डिप्लोमा भी पास हैं या फिर आप वोकेशनल पास है, वो आपको यहाँ पर बता देना है। तो मैं यहाँ पे 12th पास में अप्लाई कर रहा हूँ। जैसे कि आप अगर बैचलर करे हुए हैं तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। Have you been declared as pass in आप इतने मार्क्स के साथ पास हो चुके हैं ट्वेल्थ के अंदर, तो आपको बता देना अगर हो चुके हैं तो। तो अगर आप जैसे आप येस करेंगे, अगर देखिए अब मैं बताऊँ आपको, अगर आप नो करते हैं तो you are not eligible to apply for this exam. मैं आपको बता दूं, यानी अपीयरिंग स्टूडेंट जो इस साल अभी ट्वेल्थ दे रहे हैं उनके लिए वेट करना होगा, उनको अगली साल अप्लाई करना होगा, इस साल वो इसको नहीं अप्लाई कर सकते। सेम इसी तरीके से अगर पास है तो अप्लाई कर सकते हैं। Have you been declared as pass physics math subject, आपको ये बताना है आप जो है फिजिक्स मैथ सब्जेक्ट में पास डिक्लेयर हो गए थे अपने ट्वेल्थ के अंदर, वो आपको बताना है यहाँ पे, फिजिक्स में या फिर मैथमेटिक्स में, या तो आपने फिजिक्स में पास हो गए या मैथमेटिक्स में, आपको बता देना है। अगर जैसे आप बोलते हैं नहीं हुए थे तो फिर यहाँ पे कोई बात नहीं है, इसको आप नो भी कर सकते हैं। अब देखिए आपसे पूछा जा रहा है, प्लस टू के अंदर इंटरमीडिएट स्ट्रीम आपको बता देनी है, आपने किस स्ट्रीम से करा। सपोज मैंने आर्ट्स से किया तो मैं यहाँ पे आर्ट्स चूज, आर्ट्स चूज़ कर लूँगा, आर्ट्स। उसके बाद यहाँ पे बोला जा रहा है group applying for select an option as per eligibility criteria. ठीक है, यहाँ पे आपको अदर देन साइंस सब्जेक्ट, अब यही ऑप्शन क्यों आएगा, क्योंकि आप साइंस सब्जेक्ट आर्ट्स वालों के पास होता नहीं है, आर्ट्स स्टूडेंट के पास, तो जिन्होंने साइंस के अलावा कॉमर्स या आर्ट्स से अपना ट्वेल्थ करा है तो उनके पास हो सकता है कि उनके पास मैथमेटिक्स हो या ना हो, हो या ना हो, लेकिन फिजिक्स तो उनके पास होगी ही नहीं, ऑब्वियस सी बात है। तो यहाँ पे आपको जैसे आपसे मैथ और फिजिक्स के मार्क्स पूछे जा रहे थे कि आप पास हो चुके हैं, तो आपने यहाँ तो चलो नो कर दिया क्योंकि आपके पास मैथमेटिक्स फिजिक्स थी ही नहीं, ना आपने ना कॉमर्स में ली मैथ ना आपने आर्ट्स में ली, बट आपने जो अपना ट्वेल्थ है वो क्योंकि आर्ट्स से करा है तो इस वजह से आपका जो ग्रुप है एलिजिबिलिटी ग्रुप वो अदर देन साइंस सब्जेक्ट आएगा। इस तरीके से आप सिलेक्ट कर लेंगे। फिर आपको बोर्ड का नाम सिलेक्ट करना है, जिस बोर्ड से भी आपने किया, आपका सीबीएसई था तो सीबीएसई, नहीं तो स्टेट बोर्ड था, Rajasthan board, Gujarat board, Haryana board, जो भी था, आईसीएसई बोर्ड था तो वो ही सही, जो भी आपका था वो आपको यहाँ पे चूज़ कर लेना है। आपको वो ऑप्शन आसानी से मिल जाएगा देखने को। इस तरीके से जैसे मैं आपको दिखाता हूँ, जैसे मैंने दिल्ली बोर्ड से करा था, मैं दिल्ली बोर्ड ऑप्शन चूज़ कर रहा हूँ इस तरीके से। फिर आपको सारे मार्क्स बताने हैं और फाइनली यहाँ पे अपना मार्कशीट ट्वेल्थ का जो है अपलोड करना है। तो इस तरीके से आपका प्रोसेस रहेगा। मैं यहाँ पे लेकिन साइंस वाला स्टूडेंट था तो मैं यहाँ पे साइंस के हिसाब से करके दिखा रहा हूँ, तो साइंस वालों के लिए आसानी हो, जिससे कि साइंस, जैसे मैंने बोला कि मैं मैथ्स और फिजिक्स दोनों में पास था और मैंने प्लस टू जो अपनी करी वो साइंस से करी, और जो मेरा ग्रुप ऑफ एलिजिबिलिटी, अब अब देखिए, अब आप कर किस, अब देखिए भले ही आपने साइंस से करी हो तो साइंस वालों के पास ये ऑप्शन रहता है कि वो साइंस सब्जेक्ट के लिए भी एग्ज़ाम दे सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं, या फिर बिना साइंस सब्जेक्ट के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। जैसे मैंने आपको बताया भी था, पेपर साइंस वालों के लिए अलग होगा और अदर साइंस वालों के लिए अलग होगा, दोनों के लिए भी आप अप्लाई कर सकते हैं। मैं यहाँ पे दोनों के लिए अप्लाई कर रहा हूँ, ठीक है। आप फिर आपको बोर्ड सिलेक्ट कर लेना है यहाँ पे, Central board of secondary education, ये सीबीएसई हो जाएगा, मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट का यही होता है। फिर आपको enter aggregate gross percentage, minimum fifty percent marks mandatory होने चाहिए आपके प्लस टू के अंदर, तो वो आपको बता देने हैं यहाँ पे। आपकी परसेंटेज बतानी है आपके ट्वेल्थ में कितनी परसेंटेज आपकी आई।
तो वो आपको यहाँ पे बता देनी है। इस तरीके से आप अपनी परसेंटेज बता देंगे। उसके बाद आपसे बोला जाएगा कि आप एक अपना 12th का marksheet जो है वो यहाँ पे जो है अपलोड कर दीजिए। तो आपको अपना 12th का marksheet सिलेक्ट करना है, ओपन करना है उसे। देखिए इस तरीके से, देखिए इस तरीके से मेरा जो 12th का marksheet है वो भी मैंने अपलोड कर दिया है। अब indicating grading system as per marksheet, आपको बताना है कि marksheet जो आपकी 12th की थी उसमें आपका परसेंटेज आया था, सीजीपी आया था या फिर ग्रेड ए बी सी इस तरीके से आया था, आपको बताना है। तो मेरा परसेंटेज आया था, सिंपल मैं बता दूंगा परसेंटेज आए मेरे। सब्जेक्ट वाइज आपको मार्क्स बताने हैं अपने क्लास 12th के। देखिए ये बिल्कुल करेक्ट डालने हैं क्योंकि जब डॉक्यूमेंट चेक करे जाएंगे आपके वेरिफिकेशन में तब चेक किया जाएगा। अगर कुछ भी डिटेल फॉल्स निकलती है तो वहाँ पर आपकी जॉब एक्चुअल में नहीं मिलेगी आपको। देखिए इस तरीके से मैंने बता दिया इंग्लिश में 100 में से इंग्लिश, मैथ्स, फिजिक्स, बायोलॉजी। अब देखिए बायोलॉजी ऑप्शनल क्यों है, क्योंकि मैथ्स और फिजिक्स तो इन्होंने बोला ही होना ही चाहिए साइंस वाले सब्जेक्ट वाले स्टूडेंट के पास, लेकिन बायोलॉजी यहाँ पे हो सकता है किसी ने मैथ्स के साथ बायोलॉजी हो किसी के पास, किसी के पास ना हो। तो इस तरीके से आपको अपने मार्क्स जो है यहाँ पे बता देने, जैसे मैंने इंग्लिश के मार्क्स बता दिए यहाँ पे, सब्जेक्ट वाइज परसेंटेज यहाँ पे ऑटोमेटिकली निकाल लेते हैं तो ठीक है, नहीं तो हमें वो भी बतानी पड़ेगी। मैथ्स में आपको बता देने आपके कितने मार्क्स आए, सेम इसी तरीके से आपको फिजिक्स में भी बता देने हैं। और बायोलॉजी ऑप्शनल और आपका मर्जी है, देने हो तो आप दे सकते हैं, अदरवाइज़ आप नहीं दें तो भी चलेगा। अब देखिए 80 तो यहाँ पे देखिए subject wise percentage, subject wise percentage तो ऑटोमेटिकली दिख ही रहा है कि यहाँ पे 80 आ गई, यहाँ पे 89 आ गई, क्योंकि 100 में से है। अगर 200 में से होती तो आप इसके इस हिसाब से 200 के हिसाब से अपना परसेंटेज जो है वो निकाल लेते। अब देखिए do you have computer knowledge, do you आपको कंप्यूटर नॉलेज है या नहीं वो आपको बता देना है। तो मैंने जैसे बोला यस, कंप्यूटर नॉलेज तो आपको बतानी है क्या नॉलेज है, बेसिक की नॉलेज है कंप्यूटर में, आपको एडवांस की नॉलेज है, इंटरमीडिएट की नॉलेज है। तो मैंने यहाँ बोल दिया एडवांस की नॉलेज है। सपोज आप इंटरमीडिएट भी डाल सकते हैं, मतलब लगभग बेसिक से ज़्यादा आपको आता है कंप्यूटर में, तो वो आप बता सकते हैं। Do you have any additional marksheet for a particular subject not included in main mark sheet, और ऐसे कोई आपके पास marksheet है जो कि एडिशनल हो, जिसका जो इंक्लूड ना हो आपके मेन marksheet में। तो जैसे कि marksheet for improvement in subject, subject for improvement in overall gross percentage as applicable. क्या आपने कभी इंप्रूवमेंट का एग्जाम दिया था? आपको पता होगा कभी कभार आप इंप्रूवमेंट का एग्जाम भी देते हैं आपके मार्क्स कम की वजह से, तो आपने वो दिया था या नहीं दिया था वो आपको बता देना है। अगर दिया था तो यस करना है, उसके बारे में उसकी भी marksheet जो है अपलोड करनी है इंप्रूवमेंट वाली। जो जैसे कि मान लीजिए होता क्या है, आपने अपने 12th क्लास किसी भी बोर्ड से किया हो, फिर आपके जो मार्क्स आते हैं वो अगर मार्क्स अच्छे नहीं लगते, कम आ जाते हैं उन सब्जेक्ट में, तो आप उसके लिए इंप्रूवमेंट देते हैं। क्यों? क्योंकि आपको पता होता है कि आगे चल के आपको दूसरे कंपटीशन एग्जाम्स देने हैं जहाँ पे परसेंटेज जो है मैटर करती है कि आपके फिफ्टी परसेंट, जैसे यहाँ पे भी आप देख रहे हैं, यहाँ पे आपका पास नहीं बोला जा रहा है, यहाँ पे आपसे बोला जा रहा है फिफ्टी परसेंट से ऊपर मार्क्स, तो इस हिसाब से आपको इंप्रूवमेंट देना पड़ जाता है जो स्टूडेंट सिर्फ पास हो पाते हैं, तो इसलिए उनको ये डिटेल डालनी है। अब हायर एजु-, एजुकेशन qualification आपको बता देना है कि जैसे कि, अ, ग्रेजुएशन स्टेटस आपको बताना है, बताना है कि नॉट एप्लीकेबल, अभी आपने ग्रेजुएशन के लिए अप्लाई ही नहीं किया है, आ, ना आपने कुछ अभी आपने या फिर अप्लाई कर दिया है तो परसुइंग कर देना है, आ, नहीं तो डिसकंटिन्यू कर देना है कि आप अभी कंटिन्यू नहीं कर रहे हैं अपना ग्रेजुएशन। हायर एजुकेशन qualification की बात हो रही है यहाँ पे, जो कि ग्रेजुएशन में बात कर रहा हूँ मैं, तो मैं तो नॉट एप्लीकेबल कर रहा हूँ क्योंकि मैंने उसके लिए अभी, मैं सिर्फ अभी 12th pass हूँ, ग्रेजुएशन में नहीं हूँ। इस तरीके से मैंने आपको बता दिया। आप अगर होंगे तो उस हिसाब से अपना डिटेल यहाँ पे बता देंगे ग्रेजुएशन का। अब एक यहाँ पे परमानेंट एड्रेस की बात आएगी। परमानेंट एड्रेस आपको वो देना है जहाँ पे भी आप रहते हैं, ये आपको अपना एड्रेस देना है। सेम इसी तरीके से स्टेट चूज़ करना है जिस भी स्टेट में आप रहते हैं। उसके बाद कंट्री तो ऑटोमेटिकली सिलेक्टेड रहेगा ही, डिस्ट्रिक्ट आपको सिलेक्ट कर लेना है। फिर तहसील, तहसील का आपको नाम बता देना है, क्या कौन सी तहसील है। ये देखिए ये ऑप्शन है, ऑप्शनल है, मतलब कि तहसील और विलेज का नाम ना भी बताएँ तो भी चल जाएगा। नियरेस्ट पुलिस स्टेशन भी आपका जो है वो आपको बताना पड़ेगा। ये मैंने बता दिया पुलिस स्टेशन के बारे में। पिन कोड बता दूंगा मैं यहाँ पे, जो भी मेरा पिन कोड होगा वो मैं यहाँ पे दे दूंगा अपना, जो भी आपका पिन कोड होगा। फिर आपसे बोला जा रहा है Aadhaar card number optional for people belonging to, देखिए ये ऑप्शनल है, मतलब कि आप अगर जम्मू एंड कश्मीर, असम और मेघालय जैसे जगहों पे से आते हैं तो आपको देना ज़रूरी नहीं है, बाकी लोगों को देना ज़रूरी है। Candidate are carry to their Aadhaar card when called for the examination. Candidates from Jammu and Kashmir, Assam and Meghalaya are carry to a valid photo identity card if they do not have Aadhaar card. अब देखिए यहाँ पे जम्मू एंड कश्मीर और असम और मेघालय वाले लोगों के लिए बोला गया है अगर आपके पास आधार कार्ड नहीं है तो आप एक वैलिड आईडी कार्ड अपना लेके जाएंगे, Id Proof, अगर आधार कार्ड नहीं है तो। और जिनके पास है उनको अपना यहाँ पे आधार नंबर जो है वो दे देना है। इस तरीके से आप अपना आधार नंबर देंगे। I am hereby willing submitted my Aadhaar card number, तो ये आपने अपना आधार कार्ड नंबर दिया है, ये आप बता रहे हैं। कम्युनिकेशन एड्रेस में आपको बता देना है कि आपका सेम वही एड्रेस है जो आपने ऊपर दिया है, तो आप इसको टिक कर देंगे। अदरवाइज़ आप अपना दूसरा एड्रेस भी दे सकते हैं। अब डोमिसाइल स्टेट आपको चूज़ करना है जिसमें आप रहते हैं शुरू से, वो आपको स-, फिर से, सेम इसी तरीके से डोमिसाइल डिस्ट्रिक्ट भी आपको सिलेक्ट करना है। डोमिसाइल मतलब होता है कि जहाँ से आप शुरू से रह रहे हैं, जन्म से वो। अब देखिए यहाँ पे क्या बोला गया, आधार कार्ड नंबर जो है वो इनवैलिड, यहाँ पे मुझे यहाँ पे इस, इन्होंने बता दिया है।
तो मैं एक बार फिर दोबारा से आधार कार्ड यहाँ जो है यहाँ पे चेंज करके इस तरीके से मैं आधार नंबर दे के सेव एंड कंटिन्यू करूँगा और यहाँ पे डिटेल जो है वो सेव हो जाएगी। अब देखिए आपसे बोला गया physical category category physically category पता नहीं है आपको, जैसे कि आपको अपनी हाइट बता देनी है कि आपकी हाइट एक्चुअल में कितनी है। जैसे कि मैंने आपको वहाँ बताया था नोटिफिकेशन के अंदर आपकी हाइट कितनी होनी चाहिए, आपका जो एज है वो कितना होना चाहिए। तो enter any one clearly visible permanent mark on your body. आपके ऊपर आपके अगर कहीं पे भी कोई मार्क होगा तो आपको बता देना है, नहीं है तो आप नो लिख देंगे सिंपल। यहाँ पे यहाँ पे आपको अपना जो है हाइट बताना है, सेंटीमीटर्स में होना चाहिए। सेम इसी तरीके से आपको चेस्ट साइज़ बता देना है। चेस्ट साइज़ मैंने आपको दिखाया भी था कि चेस्ट साइज की चेस्ट साइज़ कितना होना चाहिए। इस तरीके से आप चेस्ट साइज़ बता देंगे सेंटीमीटर के अंदर कि कितना जो है आपके चेस्ट का साइज़ है, ये आपको सेंटीमीटर में बताना है, इस बात का आपको ध्यान रखना है। सेम वेस्ट साइज़ बताना है आपको वो कितना है। उसके बाद शू साइज़ बता देना है आपको, इनमें से देख लेंगे आप, ये आपका जो शू होता है उसका साइज़ आपको यहाँ पे बताना है। अब देखिए एडिशनल डिटेल है, आपको ये सब चीज़ें बतानी है। Are you are certificate holder of national cadet corps, आप एनसीसी के कभी आपको एनसीसी में आपको कोई सर्टिफिकेट मिला है पहले या नहीं, वो आपको बताना है। Are you child of a serving retired, और ये सब में आपको बता देना है कि आप child of a serving retired discharge air force unit cadet civilian, तो ये आपको बता देना है। अगर पहले आपने किसी इसमें काम वाम किया है तो आपको वो सब बताना है। डू you know driving, आप आपको ड्राइविंग आती है नहीं आती वो आपको बता देना है। सेम इस तरीके से आपको बताना है सारा कुछ। और ड्राइविंग में आपसे पूछा जाएगा आपको टू व्हीलर ड्राइविंग आती है, स्पेशल व्हीकल की ड्राइविंग आती है, तो ये सब आपसे पूछेंगे। तो इस तरीके से आप सारी डिटेल यहाँ पे बताने वाले हैं। Do you have knowledge in any of the trades like welding, आपको इन सब की नॉलेज है कि नहीं, वेल्डिंग और बाकी सारे रिलेटेड वर्क की। अगर आप येस करेंगे तो बाकी आपसे चीज़ पूछी जाएंगी कि किस किस की नॉलेज है। जैसे इसकी नॉलेज आपने बोला तो आपको यहाँ पे येस करना है। फिर इस तरीके से आपको सारे ऑप्शन जो है फिल करने हैं। कैटरिंग में आपको qualification है या नहीं, आपको इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में नॉलेज है या नहीं, अकाउंटिंग में नॉलेज है या नहीं है, ये सब आपको बता देना है। देखिए आप जिसमें भी येस सिलेक्ट करते हैं तो आपसे पूछा जाता है कि उसमें आपको किस चीज़ की नॉलेज है। जैसे मैं आपको यहाँ दिखा देता हूँ, तो यहाँ पे भी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में भी पूछा जा रहा है आपको बेसिक की नॉलेज है, ई कॉमर्स की नॉलेज है, सॉफ्टवेयर लाइसेंस की नॉलेज है कि नहीं, सारा कुछ आपसे पूछा जाता है एक एक चीज़। तो आपको इस तरीके से आपको बताना है। Do you have any representation in any sport event, तो जिन्हों, जिनके पास ये सब चीज़ें हैं, जिनको सच में इसमें नॉलेज है, languages no other than English, Hindi के अलावा कोई लैंग्वेज आपको आती है या नहीं आती है। अब जैसे येस करेंगे तो यहाँ पे आप उस लैंग्वेज के बारे में बता सकते हैं। जैसे कि सपोज मानिए आपको हरियाणवी आती है तो आप हरियाणवी लिखेंगे तो यहाँ पे वो नॉलेज, वो जो लैंग्वेज है वो ऐड हो जाएगी। अब मेडिकल हिस्ट्री आपको बतानी है, candidate medical history to include major illness, major surgery, allergy कोई हुई थी या नहीं हुई थी, वो सब आपको बताना है। देखिए ये आपको ज़रूरी नहीं है बताना, चाहे तो आप छोड़ भी सकते हैं, नहीं तो आपको यहाँ बताना भी पड़ जाएगा। अब देखिए यहाँ पे एडिशनल डिटेल हमारी हो चुकी है। अब हम फ़ोटो और सिग्नेचर को अपलोड करने वाले हैं। फ़ोटो और सिग्नेचर हमारा 10 से 50 के बी के बीच में हमें बोला गया है और हमसे बोला गया है जे पी जी फॉर्मेट में होना चाहिए। तो हम सबसे पहले यहाँ से अपना फ़ोटो चूज़ करेंगे और फ़ोटो जो है यहाँ से अपलोड कर देंगे। देखिए ऐसे हमने करा और यहाँ से हमने एक ऐसे फ़ोटो सिलेक्ट किया। Please follow file name nomenclature, rename file as passport photograph. देखिए यहाँ पे आपसे क्या बोला गया है, photograph must be in JPG और JPEG format, image size should be between इसके बीच में, और while uploading photo signature file nomenclature should be as follows. मतलब पा, पासपोर्ट photograph को आपको इस तरीके से उसका नाम रखना है। स्कैन सिग्नेचर का इमेज आपको इससे सिग्नेचर ऐसे नाम होना चाहिए। लेफ्ट हैंड थंब इंप्रेशन आपको यहाँ पे देना है। देखिए इस तरीके से पहले आपको सबसे पहले मैंने जैसा आपको बताया कि सबसे पहले आप क्या करेंगे, अपने photograph का, सिग्नेचर का और थंब इंप्रेशन का जो आपके डिवाइस में सेव होगा उसको आपको पहले उसका नाम चेंज करना है। उसका नाम जो भी होगा आपको photograph का नाम रखना है पासपोर्ट अंडरस्कोर photograph, ये उसका आपके फ़ोटो का नाम रखना है। पहले आपको सेम सिग्नेचर का नाम आपको सिग्नेचर रखना होगा और आपका जो थंब इंप्रेशन होगा उसका नाम थंब अंडरस्कोर इस इम्प्रेशन, इस तरीके से आपको उसका नाम रख देना है अपनी फ़ाइल का, जो भी आपकी ये फाइल होगी। उसके बाद आपको उसका साइज़ जो है वो जेपीजी या जेपीईजी फॉर्मेट में सेट करना है। 10 से 50 के बी के बीच में उसका जो है साइज़ होना चाहिए। फाइनली उसके बाद जो है आपको इस चीज़ को यहाँ पे अपलोड कर देना है। जैसा कि आप देख रहे हैं ये अपलोड हो जाने के बाद आपको सेव एंड कंटिन्यू क्लिक करना पड़ेगा। यहाँ पे आपको बोलना पड़ेगा I hereby declare that I uploaded the appropriate image. जैसा कि आपने बोला कि मैंने जो इमेज यहाँ अपलोड करी है वो सारी सही है, इस पर आपको टिक करके सबमिट कर देना है।
अब देखिए ये चीज़ जो आपकी सक्सेसफुली सेव्ड हो जाएगी। अब यहाँ पे हम चुनेंगे हमारे अपना जो सिटी प्रेफरेंस हम देंगे कि आपको कौन से स्टेट के अंदर इस एग्ज़ाम को देना है। जैसे कि आपको पता ही है एक national exam होगा आपका, जो अग्निवीर वायु के लिए जो आपके पोस्ट पे जो जॉब मिलेगी आपको इसके अंदर, उसके लिए आपको आप चाहें तो किसी भी स्टेट से एग्ज़ाम दे सकते हैं, जिससे भी आपका मन हो, जो यहाँ पे लिस्ट में आपको दिख रहे हैं आप उसी का भरेंगे जो आपके आसपास होगा। इस तरीके से आपको जो है वो ऑप्शन देख लेने हैं, उस हिसाब से आप यहाँ से उन चीज़ों को जो है चूज़ कर लेंगे अपने आसपास के सेंटर्स को। मैंने आसपास इसलिए बोला है क्योंकि देखिए जैसे मैंने दिल्ली चूज़ किया तो दिल्ली में कितने सिटी में होगा ये एग्ज़ाम, तो दिल्ली के अंदर एक दिल्ली एनसीआर, गाजियाबाद और नोएडा, ग्रेटर नोएडा, ये तीन आपको जो है यहाँ पे सिटी का सिलेक्शन मिल जाएगा। यहाँ पे सेम इसी तरीके से आप अपने स्टेट को पहले चूज़ करेंगे, स्टेट के बाद उसकी सिटी चूज़ करेंगे। दिल्ली के अंदर जो है तीन सिटी के अंदर ये एग्ज़ाम होगा, एक गाजियाबाद और एक नोएडा, ग्रेटर नोएडा वाले एरिया में होगा, साथ ही एक आपका दिल्ली एनसीआर में होगा। तो इस तरीके से आपको ये तीनों ऑप्शन जो है वन बाय वन चूज़ कर लेना है अपने अपने हिसाब से। आपको यहाँ पे सेंटर, ये देखिए हम सिटी प्रेफरेंस दे रहे हैं कि हमें अपना एग्ज़ाम कहाँ देना है, ये अग्निवीर वायु के पोस्ट के लिए, इसके इस डिपार्टमेंट में हमें इस एग्ज़ाम के लिए जिसके लिए हम भर रहे हैं तो हमें इसका एग्ज़ाम कहाँ कहाँ देना है वो हमें भरना है। यहाँ पे जैसे आप स्टेट में, जैसे मैंने अम्बाला और फरीदाबाद दोनों जो है हरियाणा के स्टेट में आते हैं, तो मैंने अपना सेकंड जो है अपना स्टेट चुना है वो हरियाणा चुना है अपने डिस्टेंस के हिसाब से। इस तरीके से आपको भी अपना जो है यहाँ पे सेंटर चूज़ कर लेने हैं। उसके बाद फाइनली आप सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे और आपका जो इस सेंटर का सिलेक्शन होगा यानी सिटी का सिलेक्शन वो हो जाएगा आपका फुल्ली फाइनल। मतलब यहाँ से आपका वो चीज़, अभी हमने सिटी चूज़ करें, अब हम जो है ए एस सी सिलेक्शन यानी कि आपका सेंटर प्रेफरेंस हम देंगे जो आपके फेज़ टू के लिए पूछा जा रहा है। अभी जो आपने भरा था सिटी सिलेक्शन उसके वो आपने फेज़ वन के लिए भरा था, फेज़ टू के लिए भी आपसे यहीं पे पूछ लिया जाएगा। हालांकि आप जो फेज़ टू का एग्जाम है सिर्फ वही लोग दे पाएंगे। देखिए आपके फेज़ वन की जो सिटी थी उसके हिसाब से आपको यहाँ पे ऑप्शन दिखेंगे फेज़ टू के लिए। आपको मेन बात बता दूं कि आप फेज़ वन में जब पास होंगे तभी आप फेज़ टू का एग्ज़ाम जो है अग्निवीर वायु के लिए दे पाएंगे। अब देखिए प्रेफरेंस अगर मैं पहले की बात करूँ इसके अंदर फेज़ टू के लिए, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ऐसे ऑप्शन आ रहे हैं। मेरे को इतने ही ऑप्शन आएंगे क्योंकि मेरे जो मैंने प्रेफरेंस दी अभी सिटी सिलेक्शन में उस हिसाब से मेरे को इतने ऑप्शन दिखाए जा रहे हैं। सेम इसी तरीके से आप अपने स्टेट और उसकी सिटी को चूज़ करेंगे तो आपको अलग ऑप्शन जो है यहाँ पे दिखाएंगे। तो इस तरीके से आपको यहाँ पे चूज़ कर लेना है। जैसे मैं यहाँ पे फर्स्ट अम्बाला चूज़ कर रहा हूँ, सेकंड जो है वो मैं यहाँ पे कानपुर चूज़ कर रहा हूँ, थर्ड जो मैं यहाँ पे चूज़ कर रहा हूँ वो है थर्ड में यहाँ पे जोधपुर, और देखिए फर्स्ट ही हो गया मेरा, सेकंड में मैंने कानपुर रखा है और थर्ड में मैंने जोधपुर रखा है, जोधपुर, जोधपुर नाम है ये। फोर्थ में मैंने इसको यहाँ पे भीटा रखा है और फिफ्थ में मैंने यहाँ पे रखा है गुवाहाटी। देखिए इस तरीके से मैं यहाँ पे चूज़ कर रहा हूँ। सिक्स्थ में मैंने बेंगलुरु और सेवन्थ में मेरे पास जो लास्ट ऑप्शन बचा था वो मैंने यहाँ पे इस चीज़ को रख लिया है। फाइनली मैं सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करूँगा। फाइनली यहाँ पे मेरा A S C centre preference saved successfully हो जाएगा। अब इसके बाद देखिए आपके सामने एप्लीकेशन फॉर्म का जो है प्रीव्यू आ जाएगा। इस तरीके से आप अपना फॉर्म देख पाएंगे अच्छे से, एक एक चीज़ जो भी आपकी है वो आप देख सकते हैं। Application form of candidate for selection in Indian air air force as Agniveer Vayu both science and other science subject intake. मैं आप, आपको बता दूं मैंने science and other science subject दोनों के लिए अप्लाई किया है, यानी कि मैं उन दोनों का एग्ज़ाम देने वाला हूं। इस तरीके से आप जो है आप साइंस वाला सब्जेक्ट और अदर साइंस सब्जेक्ट भी आप यहाँ पे चूज़ कर सकते हैं। पेमेंट नॉट डन, अभी पेमेंट डन नहीं हुई है। रजिस्ट्रेशन नंबर अभी नॉट जनरेटेड, रजिस्ट्रेशन नंबर भी अभी यहाँ पे जनरेट नहीं हुआ है। हालांकि हमने आपको ये बताया कि रजिस्ट्रेशन कैसे करना है, फॉर्म फिल आप इसी तरीके से कर लेंगे, qualification details सारा कुछ आपको इसी तरीके से डालना है। आप देख सकते हैं थंब इंप्रेशन यहाँ आ गया, सिग्नेचर आ गया, फोटो आ गया, इस तरीके से सब कुछ आ जाएगा। प्लेस भी यहाँ पे आ चुका है। अब यहाँ पे डेट आ रही है। अब आपसे बोला जा रहा है आप क्या कर सकते हैं, इसको एप्लीकेशन फॉर्म को ऐसे डाउनलोड कर सकते हैं यहाँ से, जो आप इसको दबा के यहाँ से इसको क्लिक करके इसको डाउनलोड कर पाएंगे आसानी से। If you find any then please go to the respective tab and save the information again. अगर आपको लगता है कि कुछ यहाँ पे गलती हुई है, करेक्शन करना हो तो आप कर सकते हैं, अदरवाइज आप इस पर टिक कर देंगे। I authorize C D A C to send text message email to my cell phone email ID for from time to time to convey further information. आपने यहाँ पे टिक कर दिया है कि आपने जो मोबाइल नंबर, मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी दिया था उस पर आपको आगे चल के कोई भी इंफॉर्मेशन इस एग्जाम से रिलेटेड है तो वो उसी पर आपको दे दी जाए। अगर आप चाहें तो चेंज भी कर सकते हैं बिना इसको टिक करे। पहले आप चेंज कर लीजिए उस इन्फॉर्मेशन को, जाकर इनमें से जो भी इन्फॉर्मेशन चेंज करनी हो आपको कर सकते हैं। फिर उसके बाद नहीं करनी तो आप इस पर टिक करके आगे बढ़ जाएंगे। I hereby declare that I have downloaded the draft application form and verified the information in this form, it's true to my knowledge. मेरी, मेरी नॉलेज के हिसाब से जो भी मैंने यहाँ पे सब भरा वो सारा कुछ करेक्ट है, कुछ भी गलत नहीं है, ऐसा आप बोल रहे हैं। हालांकि आपको पहले एक बार चेक कर लेना है और फाइनली इसको आप डाउनलोड कर लेंगे। Please enter place and try again. आप देखिए अब यहाँ पे, यहाँ पे जो है एक प्लेस आपको लिखना पड़ेगा, जैसे मैंने यहाँ लिखा है न्यू दिल्ली, इस तरीके से मैंने प्लेस लिख दिया है और मैं यहाँ पे अब इसको जो है डाउनलोड कर लूँगा।
प्लेस लिखा मैंने इसलिए क्योंकि यहाँ पे वो न्यू दिल्ली लिखा आने वाला है। तो न्यू दिल्ली से अप्लाई किया तो भाई ये न्यू दिल्ली यहाँ पे आ चुका है। इस तरीके से आप भी कर देंगे। फाइनली इसका प्रिंट आपको यहाँ पे लेके ऐसे प्रिंट करेंगे, आप ऐसे प्रिंट कर लेंगे। फाइनली आपको यहाँ पे इसको सेव करना है, अग्निवीर या किसी भी नाम से आप इसको सेव कर लेंगे, आपके डिवाइस के अंदर ये चीज़ जो है वो सेव हो जाएगी। अब वो फाइनली सेव इस तरीके से आपको सेव करके रखना है एप्लीकेशन फॉर्म को। फाइनली अब हम इसके बाद आगे बढ़ रहे हैं, हम यहाँ पे इस पर टिक कर रहे हैं और हम कंटिन्यू टू पेमेंट पे क्लिक करेंगे। देखिए ये सारा डिटेल हमारे पास आ गया, कंफर्म डिटेल क्लिक करेंगे हम। आप देखिए कैसे ही पेमेंट कर सकते हैं, जैसा मैंने आपको बताया था। मैं यहाँ क्या कर रहा हूँ, पेमेंट पे थ्रू मैं यहाँ पे नेट बैंकिंग में यूपीआई से भी कर सकता हूँ और यहाँ पे आप क्रेडिट डेबिट कार्ड जो आपको ऑप्शन दिखते हैं, जो सही लगे आप उससे जो है पेमेंट कर सकते हैं। मैंने ये जो है ये दो गे, गेटवे हैं, सेम तरीके हैं दोनों के, किसी से भी आप चाहें पेमेंट कर सकते हैं। मैं सेकंड वाले से कर रहा हूँ, मैंने पे पे क्लिक करा है, मेक पेमेंट में बोला जा रहा है। अब देखिए ये आपके पास आ गया C D A C X C A S P. अब इसके अंदर मैं मैं credit card, debit card, net banking, UPI किसी से भी पेमेंट कर सकता हूँ। मैं यहाँ पे यूपीआई का ऑप्शन चूज़ कर रहा हूँ। यूपीआई में मैं पेटीएम से पेमेंट करना चाह रहा हूँ और मैं यहाँ पे यूपीआई में आईडी डाल के जो है पेमेंट कर सकता हूँ। आप अगर चाहें तो अपने डिवाइस से क्यूआर कोड स्कैन वाला सिस्टम होता है, उस तरीके से भी आप पेमेंट जो है यहाँ से कर सकते हैं। मेक पेमेंट करके आपको यहाँ से पेमेंट कर देनी है जो आपके टू हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ है। यहाँ पे इस तरीके से आपकी जो पेमेंट है वो हो जाएगी। आप अगर पहले वाले ऑप्शन से पेमेंट करते हैं तो वो भी आप इसी तरीके से कर पाएंगे, सेम वही जैसा मैंने आपको बताया। आपसे बोला जा रहा है कि two hundred fifty rupees internet banking और डेबिट क्रेडिट कार्ड, तो मैं इंटरनेट बैंकिंग से भी कर सकता हूँ। यहाँ पे भी ये चार बैंक आपको दिख रहे हैं, इनमें से किसी से भी आप कर सकते हैं पेमेंट। आपको बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं, जो भी आपको सही लगे उससे आप मेक पेमेंट करके और फाइनली जो है यहाँ से आपकी पेमेंट भी सक्सेसफुली हो जाएगी। पेमेंट होने के बाद एप्लीकेशन फॉर्म तो आपने डाउनलोड कर ही लिया है। पेमेंट होने के बाद जो एक फाइनल सबमिशन के बाद एप्लीकेशन फॉर्म आएगा उसको जो है आपको डाउनलोड करके डिवाइस में रख लेना है। तो इस तरीके से अग्निवीर वायु के लिए आपका एप्लीकेशन फॉर्म फिल होगा, जो आपका मैंने बताया था कि आपकी इतनी पोस्ट पर जो है वैकेंसी निकली है, तो इस तरीके से आप जो है फॉर्म फिल कर पाएंगे। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।